आज हमारे साथ महिला मोर्चा चित्रकूट की जिलाध्यक्ष दिव्या त्रिपाठी हैं। देखते हैं इन्होंने जो अभी तक चुनाव प्रचार के दौरान गांव-गांव पहुंची हैं, महिलाओं से मुलाकात हुई, युवाओं से मुलाकात हुई और युवतियों युवतियों से मुलाकात हुई है। क्या कुछ इनका अनुभव रहा है, इस पूरे अनुभव पर एक बात करते हैं इस चुनाव के पूरे मुद्दे पर। स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
जी। इस बार का चुनावी माहौल पूरे भाजपा के पक्ष में हमें लगा और बहुत अच्छा माहौल था इस बार भाजपा का।
जी जी। तो जब आप महिलाओं के पास जाती रही हैं, क्या लगा कि महिलाओं के मन में वास्तव में भाजपा के प्रति वो सोच है जैसा कि चुनावी रैलियों में मोदी जी और योगी जी चर्चा करते हैं?
जी। बिल्कुल, इस बार की महिलाएँ चुनाव को लेके, वोट को लेके बहुत सक्रिय सोच रखती हैं और पूरी तरह से वो मतलब भाजपा के पक्ष में हैं और एक अच्छी सोच है उनके अंदर अपने भारतीय जनता पार्टी को लेकर।
जी जी। अच्छा, महिला स्वतंत्रता एक बड़ा मुद्दा है।
जी।
आपको क्या लगता है कि महिलाएं वास्तव में इतनी स्वतंत्र हुई हैं कि अपने वोट का अधिकार और अपने वोट की स्वतंत्रता वो अपने पास रखती हैं कि मन से वोट करने जा सकें?
जी बिल्कुल, इस बार हम मैं जैसे हम लोग जाते थे महिलाओं के बीच में तो उनसे जब मिलते थे तो हमने हमने कहा कि किसको आप वोट, आपका कहाँ मन है वोट करने का। उन्होंने कहा कि जैसे मैंने कहा हर बार ऐसा होता था कि आप पुरुष कहते थे कि आप यहाँ वोट डाल दीजिए, पर उन्होंने कहा कि नहीं, इस बार हम लोग अपने मन से जहाँ हमें प्रत्याशी समझ में आएगा वहाँ हम वोट डालेंगे। अभी आपने देखा होगा पिछले चुनाव में बिहार में महिलाओं ने स्वतंत्र वोट डाला, उन्होंने किसी का कहना नहीं माना, जहाँ उन्हें समझ में आया। इसी तर्ज पर यहाँ अपने चित्रकूट सदर में भी यही बातें हो रही हैं और महिलाएं वोट डालने के लिए पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं।
अच्छा, महिलाओं की स्वतंत्रता के लिए बिल्कुल सही कहा आपने, बिहार का जो मुद्दा था, बिहार में महिलाओं ने अलग होकर के मतदान किया था और मोदी जी ने चुनाव जीतने के बाद दिल्ली में भाषण देते हुए इस बात की चर्चा भी की थी।
जी। जी। जी।
तो क्या वास्तव में ये बुंदेलखंड में, चूँकि बुंदेलखंड महिला स्वतंत्रता के लिए जाना नहीं जाता है, लगता है कि हो पाएगा?
जी। हाँ बिल्कुल, अब पहले भले नहीं था लेकिन अब धीरे धीरे हो रहा है, धीरे धीरे महिलाओं पर असर हो रहा है। उन हम लोगों को महिलाओं को हर कार्यक्रमों में बुलाया जाता है, हर जगह वो खुद जाती हैं और नेतृत्व करती हैं, इसलिए डेवलप तो हो रही हैं धीरे धीरे, उनके अंदर नॉलेज बढ़ रहा है। जितने बार जाती हैं कार्यक्रम में उतने बार वो एक नई ऊर्जा लेके आती हैं, नई जानकारी लेके आती हैं, नई जागरूकता लेके आती हैं, तो चेंज तो हो रही हैं।
बिल्कुल। अच्छा, प्रियंका गांधी भी तो महिला हैं, तो वो महिलाओं की पसंद क्यों नहीं हो सकती हैं?
जी। क्योंकि महि वो ठीक महिला तो हैं लेकिन उनकी पार्टी अच्छी नहीं है। उन्होंने कभी भी उनकी पार्टी ने महिलाओं के बारे में ना सोचा, ना कभी काम किया, ना कभी उनकी घोषणाओं में महिलाओं का मुद्दा रहा है, इसलिए वो इस गेम से बाहर हैं।
बिल्कुल। लेकिन इस बार उन्होंने बहुत बड़ा गेम खेला, कहा लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, फिर भी ऐसा हो गया।
जी।
बस वो सिर्फ़ लड़ने के लिए बोले, कभी पहले उनको अधिकार तो आप दीजिए, लड़ेंगी तो तब जब आप उनको अधिकार देंगी। उन्होंने कभी, इस पार्टी ने कभी महिलाओं के बारे में सोचा ही नहीं, उन्हें अधिकार नहीं दिया, और आप अचानक से आज उन्हें लड़ना सिखा रही हो। आप इतने सालों से राज्य कर रहे हो, सत्तर सालों से, तो कम से कम पहले उन्हें डेवलप तो करो, पहले उन्हें इस लायक तो बनाओ कि वो लड़ सके।
बिल्कुल।
नहीं तो मैं तो महिलाएँ महिलाएँ चाहे किसी पार्टी की भी हो, पर कम से कम उन्हें अपनी पार्टी में महिलाओं को ध्यान रखना चाहिए। कभी उनसे पूछिए जाके प्रियंका गांधी से कि कभी उनके घोषणाओं में, कभी उनकी पार्टी में महिलाओं का भी मुद्दा रहा है कि उन्होंने महिलाओं के बारे में कभी काम किया हो। योगी जी की सरकार तो हमारी, उनका पहला मुद्दा महिलाओं पर ही है।
लेकिन उन्होंने इस बार एक बड़ा मुद्दा बनाया स्कूटी का, और वही शायद देख करके भाजपा ने भी कहा कि हम स्कूटी देंगे।
जी। हाँ, तो युवाओं को, हमारी यूथ लड़कियों को, युवाओं को सबको पता है कि कांग्रेस तो झूठ बोलती है, सदैव से झूठ बोलती चली आ रही है, इसलिए उन्होंने, हमारी भाजपा ने उस उनके फैक्टर को ले लिया और आज हमारे युवाओं के बीच में योगी जी का क्रेज है कि अगर उन्होंने कहा है तो स्कूटी ज़रूर मिलेगी।
बिल्कुल।
हाँ, युवा और युवती युवतियाँ सब तैयार है अपने स्कूटी के लिए।
तो क्या जब आपको जब आप गांव पहुंची तो बेटियों ने कभी इस बात की चर्चा की कि योगी सरकार आएगी तो हमको स्कूटी मिल जाएगी, स्कूल जाने के लिए आसान हो जाएगा, ऐसा कुछ?
जी। हाँ, हमने चर्चा किया उनसे, मैं बेटियों से कि यदि योगी जी की सरकार, आप उनको वोट करेंगी, तो उन्होंने कहा हम बिल्कुल वोट करेंगे, क्योंकि हमारे योगी जी हमारे भाई साहब हैं और हमको उन्होंने स्कूटी देने का वादा किया है, तो हम हम बिल्कुल और हंड्रेड परसेंट हम इस बार योगी जी को ही वोट करने वाले हैं, क्योंकि वो जो भी बोलते हैं वो करके दिखाते हैं। उनका हर हर उनकी सोच, हर उनके फैसले में बेटियों और महिलाओं की सुरक्षा की बात होती है।
तो जब आप जाती थी गांव की महिलाओं के पास तो घर तक सीधी पहुंच हो जाती है।
जी।
ये कहावत भी है कि रसोई से बड़ा परिवर्तन आता है।
जी।
जब उस वक्त महिलाएं सिर्फ चुनावी चर्चा करती थी या आपसे कुछ घुल मिल भी जाती थी, कोई सुख दुख, कोई ऐसी कोई विशेष बात कहती थी वो आपसे?
जी बिल्कुल, हम लोग सीधे महिलाओं के किचन तक या उनके आंगन तक पहुंचते थे और उनसे जब चर्चा होती थी तो हर समय राजनीति की चर्चा नहीं होती थी, वो पारिवारिक चर्चा भी करती थी, राजनैतिक चर्चा भी करती थी और अपने सुख दुख भी हमसे शेयर करती थी, क्योंकि महिला को लगता है कि दूसरी महिला मिल गई है तो जितना उनको अगर कोई उनको तकलीफ़ है, कोई समस्या है, तो वो हम लोगों से शेयर करती थी और राजनीतिक चर्चा भी करती थी कि हमें हमें ये सुविधा मिली है, हमें वो सुविधा मिली है, और अपनी परेशानियाँ भी शेयर करती थी। तो उन्हें मतलब हम महिलाओं के बीच में महिला का जाना एक बहुत शुभ संकेत होता था और उन्हें लगता था कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से महिलाएं आ रही हैं और उनके सुख दुख शेयर कर रही हैं।
अच्छा, कभी ऐसा तो नहीं हुआ कि आमने सामने मुलाकात हो गई हो, बसपा वालों से, सपा वालों से कुछ महिलाएँ दूसरे दल की मिल गई हों, ऐसा कुछ फैक्टर तो नहीं आया पूरे चुनाव प्रचार में?
नहीं नहीं कभी कभी आता भी था, ऐसा नहीं है, कभी कभी मिल जाती थी तो वो अपनी बात रखती थी कि हम हम इनको वोट देंगे, हम मोदी जी को क्यों वोट दें। तो हम भी उनसे बोलते थे कि आपको कहाँ परेशानी है, किस चीज़, एक आप मुद्दा बता दीजिए जहाँ आपको ऐसा लग रहा हो कि योगी जी या मोदी जी अच्छा काम नहीं कर रहे हैं। तो बस उनके पास कोई जवाब ही नहीं रहता था, बस वो उनका यही था कि नहीं हम हम अपनी सरकार को वोट देंगे, हम अपने लोगों को वोट देंगे, पर कोई एक ठोस मुद्दा नहीं बताती थी, एक रीज़न नहीं बता पाती थी कि हम क्यों वोट नहीं करेंगे उनको।
बिल्कुल। अच्छा, लेकिन मऊ मानिकपुर में जैसे कमल निशान नहीं है तो कप प्लेट के बारे में तुरंत परिचय हो गया होगा जनता का चुनाव चिन्ह से?
जी। अब ये हाँ परिचय हो गया उनका, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत अभी नया प्रत्याशी है और प्रत्याशी के साथ चुनाव चिन्ह नया है, तो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम तो अभी हो रही है लोगों को।
हम्म हम्म।
पर यह है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता घर घर जा रहे हैं, बूथ बूथ में काम कर रहे हैं और बूथ अध्यक्षों और पन्ना प्रमुखों का ही ये काम है कि वो एक एक घर में जा जाकर उनको जानकारी दे रहे हैं कि कमल के बदले कप प्लेट,
जी जी। बिल्कुल। हाँ हाँ अच्छा, कमल के बदले कप प्लेट ये
कमल के बदले कप प्लेट। तो ये ये सब जगह स्लोगन बोला जा रहा है और लोगों के अंदर परिवर्तन आ रहा है और उनको जानकारी हो रही है।
अच्छा, बहुत बार जब आप सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर करती हैं तो बड़ी सक्रियता नज़र आती है। मैंने भी अपने पत्रकारिता के जीवन में अब तक कभी इतना सक्रिय नहीं देखा था महिला मोर्चा को सोशल मीडिया से लेकर के ज़मीनी स्तर तक। तो कैसे आपने ये सब मैनेज किया, कैसे इतना बड़ा प्रयास किया आपने?
पहली बात तो सारी महिलाएँ योगी जी और मोदी जी से बहुत प्रभावित है, क्योंकि उनके, उनका जो भी काम है, काम किया उन्होंने, सबसे पहले उन्होंने महिलाओं पर चर्चा की है, महिलाओं पर काम किया है। महिलाओं को हर चीज़, आज चाहे गैस सिलेंडर हो या कि बैंक की हो, बैंक की काम हो या कि आवास, शौचालय, जो भी सुविधाएँ सब कुछ महिलाओं के नाम पर उन्होंने किया है। इसलिए महिलाएँ आज जागरूक हो रही हैं। आज उन्हीं की बदौलत महिलाएँ हर जगह समाज में अपनी सक्रियता दिखा रही हैं, समाज में उनकी अहम भूमिका है। इसलिए खुद ब खुद महिलाएँ फ़ोन करती हैं कि दीदी मुझे भी चलना है महिलाओं का प्रचार करने के लिए। इस बार ऐसा पहली बार हुआ है जबकि महिलाएँ कह रही हैं कि हमें उनका प्रचार करने जाना है। मुझे खुद, मुझे दोनों विधानसभाओं की जिम्मेदारी मिली है महिला मोर्चा के अध्यक्ष होने के नाते। मुझे दोनों विधानसभाओं से फ़ोन आते हैं महिलाओं के कि दीदी हम भी प्रचार करने चलेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके अंदर, सबके अंदर ये है कि यदि वो योगी जी ने हमारे बारे में सोचा है तो हमें भी, हमारा भी फ़र्ज़ है, हमारा भी दायित्व बनता है कि हम उनके बारे में सोचें और पुनः उनकी सरकार बनाएँ।
अच्छा तो महिलाएँ क्या ऐसा कोई रिश्ता जिसे कहते हैं ना लोग मान लेते हैं भगवान से भी रिश्ता कुछ लोग मान लेते हैं कृष्ण भगवान हमारे सखा हैं या प्रेमी हैं बहुत सारा मान लेते हैं। महिलाएँ क्या अपना भाई का रूप देखती हैं योगी मोदी में?
बिल्कुल। योगी जी में तो हर लड़की और महिला अपना भाई ही देखती है और उनसे बहुत प्रभावित भी हैं। ऐसे योगी जी अभी आपने कहीं देखा होगा एक वीडियो वायरल हुआ था इसमें एक महिला कह रही थी कि मोदी मेरा पति है, मेरा भाई है, मेरा बेटा है, मेरा भगवान है, मेरा सब कुछ है, जिसे जो कहना हो सोच ले, लेकिन हम मोदी जी के हैं और मोदी जी हमारे हैं।
अच्छा। अच्छा मतलब इतना बड़ा वो प्रेम है महिलाओं के अंदर।
बिल्कुल। जैसे कृष्ण जी को से पूरी गोपियों को स्नेह हो गया था, कोई इसमें किसी तरह के कोई स्वार्थ नहीं था, सिर्फ स्नेह था वो।
हाँ। जी जी। जी जी।
इसी तरह मोदी जी और योगी जी से पूरी महिलाओं को स्नेह है और उन उनकी जी लाभकारी कल्याणकारी योजनाओं से महिलाएँ सब प्रभावित हैं और वो निस्वार्थ भाव से उनको दोबारा देखना चाहती हैं योगी जी प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री के रूप में और योगी जी को मुख्यमंत्री के रूप में।
अच्छा गाँव में कुछ युवा भी कभी आपको मिले होंगे तो युवाओं ने कभी कुछ कहा आपसे कि कोई शिकायत दर्ज की हो असंतुष्ट रहे हों ऐसा कुछ लगा?
जी। युवाओं को थोड़ा सा यही है कि जो बेरोज़गारी है, पर वो भी समझ रहे हैं कि इतना हालात बिगड़े हुए थे, महामारी के दो साल जो महामारी रही, इसके कारण काफ़ी हालात बिगड़ चुके हैं।
महामारी की वजह से।
तो इसमें थोड़ा सा उन्हें शिकायत तो थी, पर वो समझ रहे थे कि समझ रहे हैं कि ये महामारी की वजह से है, बाकी एक दिन अच्छा समय आएगा, एक दिन सब सुधरेगा और हम कामयाब होंगे। तो इसी अच्छी उम्मीद के साथ वो लोग भी पॉजिटिव सोच रखते हैं।
तो क्या आपको विश्वास है कि दोबारा योगी सरकार उत्तर प्रदेश में आ जाएगी?
विश्वास ही नहीं, पूरी पूरा हंड्रेड परसेंट विश्वास है कि हमारी योगी जी की सरकार प्रदेश में ज़रूर से ज़रूर लौट के आएगी और बम्पर वोटों से अपनी सरकार बनाएगी।
अच्छा एक अंतिम सवाल है।
जी।
सोशल मीडिया में बहुत बार पढ़ा गया कि लोग कह देते हैं कि विधायक जी तो ये कैसे है?
जी।
क्या आप कभी नेतृत्व करने के लिए यहाँ तैयार हैं अपने विधानसभा में?
जी। जी, इसके पहले मैं प्रधान थी और प्रधान संघ की अध्यक्ष थी। मैंने अपने गाँव में इतने अच्छे काम किए हैं और दो हज़ार दो हज़ार अठारह में मुझे योगी आदित्यनाथ से रानी लक्ष्मीबाई अवार्ड मिला है। वो सब मेरे अच्छे कामों की वजह से मुझे सर्वश्रेष्ठ प्रधान का भी अवार्ड मिला है। तो अपने जनपद की जनता को लग रहा है कि ये एक बहुत अच्छी नेत्री के रूप में साबित हो सकती हैं और सबको विश्वास है कि मैं बहुत अच्छा काम करूँगी। लेकिन मैं बस यही कहूँगी, यदि संगठन हमें आगे बढ़ाएगा, संगठन मुझे चाहेगा, तो मैं ज़रूर नेतृत्व करूँगी और जनता के बीच में आऊँगी। और
मतलब संगठन अगर चाहेगा तो आप तैयार हैं।
जी, संगठन अगर चाहेगा तो मैं तैयार हूँ।
तो 2027 के लिए उम्मीद कर सकते हैं।
बिल्कुल, हमने तो सोचा है, बाकी संगठन के ऊपर है, हम अपनी पार्टी से बाहर मैं नहीं जाऊँगी। कि यदि पार्टी का निर्णय होगा, पार्टी मुझे इस लायक समझेगी कि मैं विधानसभा लड़ सकती हूँ तो उनका फैसला मेरे सर आँखों पर रहेगा। और मैं मैं यदि मुझे वो उन पर, वो मुझ पर विश्वास करेंगे तो मैं ये वादा ज़रूर कर सकती हूँ कि मैं बहुत अच्छी विजय हासिल कर सकती हूँ।
तो ये थी हमारे साथ दिव्या त्रिपाठी, जिनका एक सुहाना सफ़र रहा है राजनीति में, एक गांव की प्रधान से लेकर चर्चित हुई और प्रधान संघ की जिला अध्यक्ष रहीं, उसके बाद महिला मोर्चा की जिला अध्यक्ष बनी और लगातार जनता के बीच जा रही हैं। इस चुनाव का एक सबसे प्रमुख फैक्टर जो रहा है वो महिला मोर्चा का रहा है। एक ऐसी मेहनत जो बिल्कुल से चुनाव को रंग देने का काम कर गई है और अगर भाजपा यहाँ जीतती है तो वास्तव में इसमें सबसे बड़ी भूमिका महिला मोर्चा की होगी। बने रहिए मेरे साथ क्या स्वाद है चुनाव का कार्यक्रम में।